एस्पिरेंट कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आपकी तैयारी ज़ोरों शोरों से चल रही होगी क्योंकि एग्ज़ाम आ गया है अब। और जो हमने Mock Test लाए थे बी एल डब्ल्यू के, ला रहे हैं, लाए थे नहीं, तो उसमें आपने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया, तो इससे हमें भी मोटिवेशन मिलती है कि हम भी यही चाहते हैं कि आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई होना चाहिए। तो सिलेबस को देख के अब हम यही रख रहे हैं कि हमने सबसे ज़्यादा कौन से सेक्शन उठानी है, कंप्यूटर के एमसीक्यू लेने हैं। ठीक है, तो देखते हैं, अब स्टार्ट करते हैं आज का। आप भी देना ऑनेस्टी से कि कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा कंप्यूटर सेक्शन के है ये, which of the following is not an input device. इनमें से कौन सा है जो इनपुट डिवाइस नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना होता है कि यहाँ पे क्या लिखा है, नॉट लिखा है या क्या। ठीक है, इधर भी कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि एग्ज़ाम टाइम में प्रेशर ही होता है। तो, तो इसमें आपने देखना है कि कौन सा है जो इनपुट डिवाइस नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा keyboard, second mouse, third printer और स्कैनर। इसमें से जो प्रिंटर होता है वो आउटपुट देता है, आउटपुट देता है ना वो, तो ये कौन सा है, प्रिंटर है आपका आउटपुट। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब आपको इनपुट आउटपुट कौन से हैं वो भी पता होने चाहिए, इसमें से भी क्वेश्चन पूछते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which program language is used for creating website and web application. अब जैसे आप वेबसाइट बनाते हो या वेब एप्लीकेशन बनाते हो, ठीक है, तो उसके लिए कौन सी प्रोग्राम लैंग्वेज यूज़ करते हैं, ठीक है, उसको बनाने के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज़ करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखो कौन सी करते हैं, तो ये करते हैं हम एच टी एम एल। ठीक है, एच टी एम एल, तो हमारी ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाता है। अब है कि प्राइमरी फंक्शन बताना है सी पी यू का। अब एच टी एम एल हमने बोला, आपने कमेंट में इसकी फुल फॉर्म भी बतानी है, ठीक है, फुल फॉर्म, अ, लिख के बताना है। तो अब है कि प्राइमरी फंक्शन, अब देखो फंक्शन तो सभी होंगे सी पी यू के, लेकिन पूछा क्या है प्राइमरी फंक्शन, मतलब जो प्राइमरी है उसका इम्पोर्टेंट है, ठीक है, फर्स्टली है जो, तो वो कौन सा है, storing data, display graphic, processing data या सेंडिंग डाटा ओवर इंटरनेट। तो इसमें जो है प्राइमरी फंक्शन, ध्यान देना है प्राइमरी फंक्शन कौन सा है, प्रोसेसिंग डाटा, पी से प्राइमरी, पी से प्रोसेसिंग, और ब्रेन ऑफ कंप्यूटर बोलते हैं हम इसको, इसकी फुल फॉर्म भी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक, ये भी पता होनी चाहिए।
अब है कि इनमें से कौन सी वॉलेटाइल मेमोरी है, ठीक है, वॉलेटाइल मेमोरी एक वॉलेटाइल है, एक नॉन वॉलेटाइल। वॉलेटाइल में हम जो कुछ ही टाइम के लिए टेम्परेरी होती है, जिस पे हम लिखते भी हैं, रीड भी करते हैं, राइट भी करते हैं, वो होती है वॉलेटाइल मेमोरी। और जिसमें रीड ओनली मेमोरी होती है वो नॉन वॉलेटाइल होती है। तो आप यहाँ पे देख लो कौन सी होगी, तो ये है हमारी ऑप्शन बी, ठीक है, रैम। रैम की फुल फॉर्म क्या है? रैंडम एक्सेस मेमोरी। और ये कौन सी है? वॉलेटाइल। और नॉन वॉलेटाइल है रोम, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब है कि what does I S P stand for, ठीक है, जो इंटरनेट कनेक्ट करता है, जैसे आप इंटरनेट यूज़ करते हैं सभी, तो उसको जो कनेक्ट करता है उसकी फुल फॉर्म क्या है, ये पूछा है इन्होंने, ठीक है। I S P की फुल फॉर्म क्या है? इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, ठीक है, प्रोवाइडर होगा या प्रोटोकॉल, ठीक है, प्रोटोकॉल तो रूल्स होते हैं, लेकिन ये क्या कर रहा है, इंटरनेट कनेक्टिविटी प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। जो वर्ड डॉक्यूमेंट है, ठीक है, which of the following file extension is associated with the Word document. जो वर्ड डॉक्यूमेंट है उसकी फाइल एक्सटेंशन को हम किससे डिनोट करते हैं, ठीक है, उसको उससे हम किससे डिनोट करते हैं, तो ये है option B dot D O C, ठीक है, तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अब है which of the following program language is known for its simplicity and readability, ठीक है, कौन सी लैंग्वेज जो होती है जो जिसको हम सिंपलसिटी भी बोलते हैं और रीडेबिलिटी भी बोलते हैं, ठीक है, तो कौन सी प्रोग्राम लैंग्वेज है वो, वो है पाइथन, ठीक, पाइथन, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब एच टी टी पी की फुल फॉर्म पूछी है, जो वेब ब्राउज़र में हम यूज़ करते हैं एच टी टी पी, एक अभी हमने ऊपर एच टी एम एल पढ़ा, अब ये एच टी टी पी है, ठीक है, तो इसकी फुल फॉर्म पता होनी चाहिए कौन सी है, देखो hyper text transfer protocol. Protocol का मतलब होता है रूल, जो ट्रांसफ़र करने वाले रूल होते हैं, टैक्स को ट्रांसफ़र करने वाले रूल, उनको हम बोलते हैं हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है, hyper text transfer protocol, option A हमारा करेक्ट है। आज मैं आपको लास्ट में ईवीएस के करंट अफेयर, जो करंट में चल रहे क्वेश्चन, फाइव क्वेश्चन दूंगी, वो आपने खुद टेस्ट देना उसका, ठीक है। अगर नहीं आएंगे क्वेश्चन तो कल मैं उसके आंसर बता दूंगी, पर आप खुद देना या सर्च करके देना, जैसे भी देना, आपका वो टेस्ट रहेगा, आंसर नहीं मैं बताऊंगी उसके, आपने आंसर खुद करने हैं उसके, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन है हमारा, इनमें से हमने बताना है कौन सा ऑपरेटिंग एग्जाम, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम की एग्जाम्पल नहीं है, ठीक है, ध्यान से, ऑपरेटिंग सिस्टम की एग्जाम्पल नहीं है। अब है विंडो, मैकोस, लिनक्स या माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, तो ये नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, ये सॉफ्टवेयर है।
अब है यू आर एल की फुल फॉर्म क्या है। कभी अभी हम सोचते हैं यार ये हमें आ जाते हैं, लेकिन जब हम पेपर में बैठते हैं तो हमें ये आता नहीं है। तो तभी आप एम सी क्यू की प्रैक्टिस करोगे तो उससे फिर जल्दी स्ट्राइक करती हैं। जितना रिवीजन करोगे उतना अच्छा है। तो यू आर एल की फुल फॉर्म क्या है? यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर, ठीक है, universal resource locator. Option A हमारा करेक्ट है। अब पीडीएफ तो सभी को पता है ना, पीडीएफ पीडीएफ बोलते हैं, लेकिन उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? ठीक है, अब उसकी फुल फॉर्म पूछी है तो वो क्या है? Option A portable document format, ठीक है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। अब एक ईथरनेट केबल होती है, ठीक है, ये सुना होगा आपने, नेटवर्क में यूज़ करते हैं हम, नेटवर्क जब आप पढ़ते हो टॉपिक उसमें ईथरनेट आता है। तो उन्होंने बोला है कि जो ईथरनेट केबल होती है नेटवर्क में तो उसका क्या पर्पस होता है, ठीक है, तो उसका पर्पस होता है to connect computer in LAN. अब ये लैन आ गया, लैन वैन ये सब पढ़ के जाना, ये भी पूछते हैं। लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, जो लोकल एरिया नेटवर्क में कनेक्शन के लिए जो केबल हम यूज़ करते हैं, जो केबल हम यूज़ करते हैं उसको हम बोलते हैं ईथरनेट, ठीक है, ईथरनेट बोलते हैं, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? लोकल एरिया नेटवर्क, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब इनमें से कौन सा वेब ब्राउज़र नहीं है, ठीक है, तो ये सामने दिख रहा है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ये वेब ब्राउज़र नहीं है। तो कौन कौन से हैं ये भी पता होनी चाहिए। क्रोम, क्रोम तो सभी को पता है कि ये वेब ब्राउज़र है। मोजिला फायरफॉक्स ये भी है, सफारी ये भी है, ठीक है, और कौन सा नहीं है? ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब बोला इन्होंने कि which component of computer is responsible for processing graphic and visual. Graphic means कि कौन सा कंप्यूटर का प्रोसेस होता है, कंपोनेंट होता है जिसमें हम पिक्चर्स वगैरह रखते हैं, ठीक है, तो वो है जीपीयू, ठीक है, जीपीयू ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट, ठीक है, पता होनी चाहिए ये। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अब नेक्स्ट है कि program language commonly used for creating mobile app. पहले हमने बोला कि वेबसाइट बनाने के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज़ होती है, एच टी एम एल। अब मोबाइल ऐप, मोबाइल में ऐप बनाने के लिए कौन सी लैंग्वेज यूज़ होती है, जावा, ठीक है, जावा। और जो सिंपलेस्ट फॉर्म होती है वो होती है पाइथन। और जो कंप्यूटर की लैंग्वेज होती है, कंप्यूटर कौन सी लैंग्वेज सुनता है या समझता है, वो है बाइनरी, ठीक है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। अब आपने फंक्शन बताना है एंटीवायरस सॉफ्टवेयर क्या, ठीक है, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर का फंक्शन क्या है, तो क्या फंक्शन होगा, ये वायरस को प्रोटेक्ट करता है ना, वायरस के खिलाफ लड़ता है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। जैसे एंटीबायोटिक काम करती है बायोटिक के खिलाफ, तो एंटी वायरस काम करेगा वायरस के खिलाफ। इनमें से कौन सा जो टाइप है वो मेमोरी का नहीं है, ठीक है, मेमोरी का टाइप नहीं है, कंप्यूटर मेमोरी नहीं है। इजी क्वेश्चन है, कौन सा है, सीपीयू है ना, सीपीयू, डी ऑप्शन।
अब बोला है कि जो रूटर होता है होम नेटवर्क में, ठीक है, जो रूटर होता है होम नेटवर्क में, घरों में जो रूटर होता है उसका क्या पर्पज़ होता है? To connect the home network to the internet, ठीक है, जो होम नेटवर्क होता है उसको इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए हम क्या लगाते हैं? रूटर, ठीक है, तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। अब इनमें से स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर कौन सा है? बहुत इजी, आप सभी को आता है, आप बड़े तेज हो क्योंकि आपने रिवाइज कर करके Jkssb की अब धज्जियाँ उतारनी है, क्योंकि Jkssb ने बहुत सताया आपको। तो बताओ इसका आंसर फिर कौन सा है? स्प्रेडशीट एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ठीक है, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। अब जो मॉडम होता है कंप्यूटर नेटवर्क में उसका क्या काम है? ठीक है, उसका क्या काम होता है? वो क्या करता है, वो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग, इसको ध्यान में रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में ट्रांसफ़र करता है। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। ये है स्कीम का question, which scheme of central government. अब ध्यान देना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है जो इम्प्रूव करती है quality of life of people, overall habitat in rural area, तो यह है समग्र आवास योजना। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है। एक सेंट्रल स्कीम है ग्रामीण आवास, उसका दूसरा नाम, उसको हम क्या बोलते हैं? ठीक है, तो प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना, ठीक है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। अब जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन है, this scheme is not a part of a national rural health mission. इनमें से कौन सी स्कीम है जो नेशनल रूरल हेल्थ मिशन का पार्ट नहीं है? तो ये है आंगनबाड़ी स्कीम नहीं है, ठीक है, आंगनबाड़ी स्कीम नहीं है, लेकिन है कौन कौन सी वो भी पता होनी चाहिए। जनानी सुरक्षा योजना ये है, नवजात शिशु सुरक्षा करम करम, ठीक है, एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट ये भी है, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। अब है ईवीएस का क्वेश्चन, जो डेट्रिस फूड चेन है वो कहाँ से स्टार्ट होती है? ठीक है, तो डेट्रिस फूड चेन जो स्टार्ट होती है डेड ऑर्गेनिक मैटर से। फूड चेन का मतलब होता है कि खाना ट्रांसफ़र करना one place to another, another to आगे, ठीक है, तो ये सी वाला करेक्ट है इसका। Who coin the term acid rain, acid rain को किसने क्वाइन किया था? ठीक है, तो इसको क्वाइन किया था रॉबर्ट एंगस स्मिथ ने। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। इनमें से कौन सी बायोस्फीयर रिजर्व की जोन है लेकिन एक नहीं है? ठीक है, एक नहीं है, तो स्पेरिकल जोन नहीं है, लेकिन ये तीनों हैं। ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। जो रेड डाटा बुक होती है उसमें क्या कंटेन होता है, कौन सा डाटा कंटेन होता है? तो थ्रेटन स्पीशीज, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट है।
कौन से रीजन में मैक्सिमम डाइवर्सिटी होती है? कौन से रीजन में मैक्सिमम डाइवर्सिटी होती है? डाइवर्सिटी मतलब डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी सबसे ज़्यादा होती है, तो वो है कोरल रीफ, ठीक है, ऑप्शन डी हमारा करेक्ट है। हॉटस्पॉट और रीजन आप, हॉटस्पॉट क्यों बोलते हैं हम? क्योंकि वहाँ पे हाई एंडमिस होते हैं। अब जो क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था जापान में, क्योटो कहाँ की नाम है? जापान का नाम है। तो इसका मेन एग्रीमेंट क्या था? कंट्री के बीच में एग्रीमेंट हुआ था ग्लोबल वार्मिंग को कम करना, ठीक है। एग्रीमेंट होता है ये अमंग द कंट्री, क्या स्टेप उठाना था? रिड्यूस करना है ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। क्योटो प्रोटोकॉल किसके रिलेटेड है? ग्लोबल वार्मिंग, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। इनमें से कौन सी जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, ठीक है, तो कौन सी है? देखो सारी लग रही है ना, तो डी लगा दो, methane, water vapour, carbon dioxide, ये सारी ही हैं डी। ओजे, ओजोन डे हम कब बनाते हैं? तो सिक्सटीन सितंबर, सिक्सटीन सितंबर, पाँच जून को क्या बनाते हैं वो भी आपने कमेंट में बताना है। फाइव जून को कौन सा डे होता है। एनर्जी फ्लो इन इकोसिस्टम, जो फूड चेन होती है या पैरामिड होता है उसमें जो एनर्जी फ्लो करती है तो कौन सी डायरेक्शन में फ्लो करती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये करती है यूनी डायरेक्शनल, ठीक है, यूनी डायरेक्शनल, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट है। अब जो इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है उसका जो फाइनल स्टेबल कम्युनिटी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है। इकोलॉजी सक्सेशन आपने पढ़ा होगा, उसकी जो फाइनल स्टेट होती है या फाइनल कम्युनिटी होती है उसको हम क्या बोलते हैं? क्लाइमैक्स। ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। ये हमारा मॉडर्न हिस्ट्री का क्वेश्चन है कि British East India Company defeated the Portuguese, ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने पोर्तुगीज को कौन सी वॉर में, कौन सी बैटल में हराया था? तो battle of a Subali, Buxar, Plassey या चमकौर। तो ये बैटल ऑफ ए सुबली, ठीक है, ऑप्शन ए हमारा करेक्ट है। जब बैटल ऑफ बक्सर होती है तो उसमें जो इंग्लिश आर्मी को कौन लीड कर रहा था? Who lead the English army in the battle of a Buxar? Very important और बहुत इंपॉर्टेंट वॉर है ये, हेक्टर मुनरो, ठीक है। जो बैटल ऑफ बक्सर है उसको लीड करने वाले हैं हेक्टर मुनरो। इनमें से कौन सा रेविलियन है जो बंगाल में नहीं हुआ है? ठीक है, कौन सा रेविलियन है जो बंगाल में नहीं हुआ है? तो ये है बगेरा, लेकिन आपको पता होना चाहिए कौन कौन सा हुआ है, ऐसे भी पूछ सकते हैं ना वो। तो ये हुआ है सन्यासी, चौआर, पागलपंती। अब ये किसान मूवमेंट न्यूज़ में चलता रहता है तो ये आपको पता होना चाहिए, और साथ में फर्स्ट टाइम लिखा है तो फर्स्ट टाइम तो सब कुछ रट्टा मारना होता है। First time in India the Kisan Diwas was celebrate on which of the following year? तो 1936, ठीक है, 1936 से हम किसान दिवस को सेलिब्रेट करते हैं इन इंडिया, इंडिया में।
It is an element of a atmosphere. Atmosphere कौन सा एलिमेंट है इसमें से? तो option B, very easy question. Upper most layer of a atmosphere, ठीक है, अपर मोस्ट लेयर कौन सी है एटमॉस्फेयर की? एक्सोस्फीयर, ठीक है, एक्सोस्फीयर। पहले कौन सी आती है? ट्रोफो, फिर स्टेटो, फिर मीजो, फिर आइनो, फिर एक्सो, ठीक है। तो क्वेश्चन बी हमारा बी इसका करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से आर्टिकल में डीपीएसपी में विलेज पंचायत, ठीक है, विलेज पंचायत आती है। डीपीएसपी में डायरेक्टिव स्टेट ऑफ प्रिंसिपल में विलेज पंचायत आती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आर्टिकल 40, ठीक है, आर्टिकल 40 में आती है और अमेंडमेंट होता है सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट। लास्ट में ये आपके लिए क्वेश्चन है, पाँच क्वेश्चन आपके होमवर्क है, ये आपने खुद करने हैं। अब नहीं आएँगे तो मैं <laughs> कल आंसर बता दूंगी, पर आपने करना, ये आपका होमवर्क है। फर्स्ट क्वेश्चन है, the national clean air programme aim to reduce which of the following. ठीक है, जो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम अभी चल रहा है उसका क्या एम है, कौन किसको रिड्यूस करना एम है, किसको कम करना एम है, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन है P M two point five, second है पी एम टेन, थर्ड है सी एफ सी या दोनों को, ठीक है। तो ये आपने करना है इसके आंसर। अब ये क्वेश्चन है कि इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट कब लॉन्च हुआ था, ये आप सभी को पता होगा, इसका भी आपने करना है। फाइव क्वेश्चन देने हैं मैंने, तो बी ऑनेस्टली इसका कमेंट करना। अब जो national action plan on climate change चल रहा है, तो इनमें से कौन सा कंपोनेंट नहीं है उसका? सोलर मिशन नहीं है, वाटर मिशन नहीं है, थर्मल मिशन नहीं है, ग्रीन इंडिया नहीं है, या strategy knowledge for climate change ये नहीं है, ठीक है। First green city, which city in India was design as the country first green city. आपको पता है कि जो फर्स्ट होती है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है, और फर्स्ट ग्रीन सिटी बनी है किसके under? Green city action plan. Green city जो एक्शन प्लान चल रहा है उसके अंडर फर्स्ट ग्रीन सिटी बनी है, तो कौन सी है वो, ये पूछा हुआ है इन्होंने, ठीक है। तो देखो न्यू दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु या पुणे। अब जो नमामि गंगा इनिशिएटिव है, which one of the one of the top ten world restoration flagship programme, इनमें से कौन से, ठीक है, इनमें से कौन कौन है जो वर्ल्ड टेन टॉप टेन में आया हुआ है? एशियान, यूरोपीय यूनियन, यूनाइटेड नेशन या गल्फ कॉरपोरेशन काउंसिल, ठीक है। तो ये फाइव क्वेश्चन है करंट अफेयर के, तो आपने इसके खुद आंसर करने हैं, और बाकी आपका एमसीक्यू टेस्ट था। तो फ्रेंड्स बताना कि आपको कैसा लग रहा है ये सेशन। Thank you.